देख सकता है दोस्तों यहां कॉंबिनेशन अउप स्टाइल है यह सेमी के स्केट के सकते हैं और यह इन फॉर्मॉला प्राइट जो भी आपको है बड़मॉलीण पैटन देखिए दोनों की अलग-अलक ट्री कीतरा है क्योंकि अलग-लग टाइम पर अलग-अलक ट्रीट किया जाता है इसमें अब क्या हुआ है अब यहां ग्रोथ रुका है उपको ग्रोथ कर रहा है तो यहां आप बेलंसिंग कर सकते हैं इसमें मैंने डिफलेशन नहीं किया तो उसमें आप कुछ पत्ते गवाए और कुछ दिन पहले मैंने फटिलाइस भी किया हुआ था तो इसमें न्यू ग्रोथ स्टार्ट कर दिया है तो वैसे यह डोरमसी में तो नहीं जाते पूराने प सिस्टम भी आता है दोस्तों इतना चाग्रोथ इतना ही जल्दी उसको खाने वाले भी आ जाएंगे कि नेचर में कोई फूट जादा नहीं खा सकता है इसको रुपने वाले भी आजी जाते है तो यहां देख सकते हैं लीफ रिडेक्शन दोस्तों मैं कितने चोटे-चोटे प्ते हो गए है यहां देखे और यहां देखे चूँँ ऐसा हुआ है क्योंकि हमने यहां ब्रांच की संख्या बढ़ाई है प्रांच की संख्या कैसे बढ़ाई है तो टाइम-टाइम पे लोस्तों ट्रिमिंग वगारा बैलेंसिंग बगरे करते रहेंगे अब यहां देख सकते हैं यहां देखिए यह ब्रांच दो इसको अगर यहां ब्रांचिंग करवानी है तो इसको कट करना पड़ेगा बले चाहे कौन सा भी मौसम क्यों ना अब डिफुलेशन भी कर सकते कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों दोनों में अन्बिलेंस पड़ा है देखिए अब उसको बढ़ावा मिलेगा तो इस तरीके से वर्क करना है दोस्तों पूरा में पत्य यह बैसे डिफुलेशन ही कर देना चाहिए पर इसने स्टार्ट ले लिया ह इसलिए मैं उसको दो बार अधिस्टब नहीं करना चाहता इसलिए उसके जो पूराने पत्य हैं उनको ही निकाल रहा है तो मैंने फटिलाइस किया था इसलिए यह पूरी तरह डिपोलेशन नहीं कर पाया और उसने नियो ग्रोथ स्टार्ट कर लिया पर यहां देखिए यह सोटे ब्रांचे हैं तो यहां हमें उसको बैलेंस करना पड़ेगा तो इसलिए पिंचिंग भी कर ही देना पड़ेगा जि कि इसमें हमें चाहिए कंट्रोल देखिए यहां भी यही है यह सब टाइम टाइम पर कौन सी सीजन है वो नहीं दिखना है हमें बैलंस करना पड़ेगा नहीं तो यहां छोटी-छोटी ब्रांचे ग्रो नहीं होगी जितनी ज्यादा ब्रांचे होगी उतना जल्दी यह सब बिलेंस होता नजर आएगा दुश्कों क्योंकि प्लांट की हैबिट नहीं है कि इतने सारी ब्रांचों में फूर पो जाया करें वो जो भी हल्दी होगे उसको फूर जादा देगा और वो बड़ा हो जाएगा और सोटे वाले निकल जाएगे प्लांट को भी पता है उसको क्या करना है कम काम करके अपने आपको कैसे ये एरेडी रख सकता है तो हमारी तरह इसमें भी इस तरह का होता है नेचरल सिस्टम बना हुआ है तो वो अपने आपको बेलेंस करके रखता है ज्यादा को खाना नहीं खिलाएगा क्योंकि अभी तो कम खाना बना पा रहा है यह एपसोग भी नहीं कर पाता है इसके यह सब चलता जीता है नेच्रली कि यहां में पिंचिंग भी साथ-साथ कर रहा है तो अभी काम नहीं कर सकता है इसा नहीं है अन्बिलेंस कभी भी करना पड़ सकता है और लोवर वांचों में भी मैं पूरा डिपलेशन कर देता है क्योंकि यहां अभी नया ग्रोथ स्टार्ट जस्ट होगा या नहीं होगा वेशा हो रहा है तो वहां में डिफॉलेशन कर लेता हूँ, तो यह इंड रोक बनाया था, मैंने रोक के अंदर कुछ केविटी थी, मैंने कार्विंग किया हुआ था, फिर उसमें लगा दिया था, सोटा सा, कटी, तो उसमें से यह हुआ है दोस्तों, फिर तो हमने उसको पूरा चॉप कर दि जो भी हो, जो अत्रिसुल बना है, वो नहीं चाहिए तो बीच वाला उड़ा देता है, इसमें से एक नया प्लांट भी बनाया है, मैंने एरियल रोटीस का ग्रोह गया था, उसको अलग कर दिया था, तो यह अब ज्यादा ब्रांच से कोई काम की नहीं, क्योंकि बहुत हो जाती, जो इस तरीके से बेलेंस वगएरे करते रहना है, दोस्तों, वेदर कौन सा भी हो, अजर प्लांट इक रहा है, तो काम कर सकते है, यहां दोस्तों में कोई शॉटकट नहीं लिया है, शोटे से प्लांट से में स्टाट करता हूं, कटिंग से क्लांट से भी नहीं, तो यह कटिंग जही हुआ है, एक प्लांट में 20 रुपे में लाया था, उसमें से सब यह हुआ है, अन्वांटेड ब्रांचे निकालते रहना है, बेसे यहां भी अन्वांटेड ब्रांचे, फिर बस टाइम काइम पे ट्रीमिंग, बेलेंसिंग, मैंने जो दिया है, वो करते रहे और आप कब बनाने लगेगे, पता भी नहीं से लेगा, तो चले मिलता है, इसके बने रहेगा, इसके कार्व डिखिए, मैंने कुछ अलग तरीके से बना रहा हूं, नॉर्मल तरीके तो सब बनाते हैं, बर हम मैंने एक अन्या जैसे आर्ट पॉम ही बना लिया है, तो इसे ही मेरे प्लान्ट अब डिजाइन करता रहूंगा, जब तक इसमें मुझे कुछ पता ना चले कि यह बूरा है, मुझे अच्छा लग रहा है, आप लोगों कैसा लगता है, जरू बताना है, थैंकियो पर वोच्छिए